हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Educational kranti में। दोस्तों, जिस प्रकार से आपके लिए अलग-अलग वैकेंसियों की जानकारी लाते हैं, उसी लीग में यहाँ पर एक नई वैकेंसी की जानकारी लाएंगे और इस वैकेंसी में क्या खूबी है उसको पहले आपको यहाँ पर बता दें। दोस्तों, सबसे पहली बात है कि यहाँ पर एग्ज़ाम फीस नहीं ली जा रही है। दूसरी बात है कि यहाँ पर यदि आप एमपी से हैं तो दोस्तों आपकी पोस्टिंग यहाँ पर भोपाल हो जाएगी, पोस्टिंग आपकी यहाँ पर भोपाल में हो जाएगी। तीसरी यहाँ पर बात यहाँ पर यह है कि आपका एग्ज़ाम सेंटर भी आपको भोपाल मिल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर जो है इस वैकेंसी में आपको यहाँ पर पेपर होगा, उसके बाद स्किल टेस्ट यहाँ पर होगा। बाकी दोस्तों यहाँ पर जो है इसकी पेमेंट भी बहुत अच्छी होती है, क्योंकि यहाँ पर आप सील देख ही रहे होंगे दोस्तों, ये है नेवी ऑफिस यहाँ पर BHEL Bhopal, navy office BHEL Bhopal के अंतर्गत ये वैकेंसी निकाली गई है और इस वैकेंसी के बारे में कम कैंडिडेट को जानकारी है। चलिए दोस्तों इस वैकेंसी के बारे में डिटेल में देख लेते हैं कि महत्वपूर्ण जानकारियाँ देख लेते हैं जो आपके लिए ज़रूरी है। दोस्तों सबसे पहले बात करें तो ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के ऑफिस में निकाली गई है और इस, ये ऑफिस है आपका यहाँ पर navy office Bhopal. Navy office Bhopal में ये निकाली गई है। ग्रुप सी की यहाँ पर पोस्ट है और इसके लिए यहाँ पर दो पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है। स्टेनो ग्रेड टू की पोस्ट है और साथ ही साथ यहाँ पर एम टी एस की पोस्ट है। इसके लिए आपको पच्चीस हज़ार से लेकर इक्यासी हज़ार तक यहाँ पर पेमेंट रहेगी, जिसमें दोस्तों आपकी पेमेंट यहाँ पर तीस से पैंतीस हज़ार के बीच बनेगी। इसके अलावा यहाँ पर जो है अठारह हज़ार से यहाँ पर जो है पेमेंट आपकी यहाँ पर मल्टीटास्किंग में रहेगी। एक पोस्ट जनरल की यहाँ पर है, एक पोस्ट ओबीसी की यहाँ पर आपकी स्टेनो के लिए। टोटल दो पोस्ट है। ट्वेल्थ मांगा गया है, साथ ही साथ आपकी स्किल टेस्ट मांगा गया है। आपको स्किल यहाँ पर जो है होनी चाहिए, स्टेनोग्राफी आपको आनी चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर आपकी, आपको यहाँ पर जो है एक पोस्ट जनरल से है मल्टीटास्किंग के लिए, एमटीएस के लिए। इसके अलावा दोस्तों स्टेनोग्राफर का जो स्टेनो, इसकी स्टेनो टेस्ट होगा अस्सी वर्ड पर मिनट का ही होगा। और यहाँ पर जो है आपको अंग्रेजी के लिए ट्रांसक्रिप्ट के लिए पचास मिनट, जिस प्रकार से पैंसठ मिनट हिंदी में, जिस प्रकार से हर वैकेंसियों में यहाँ पर दिया जाता है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं प्लेस ऑफ वर्क, आपको जो कार्य करने की जगह है वो यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, steno at the Bhopal, Bhopal, Jalandhar, Delhi. इस प्रकार से दोस्तों तीन जगह हैं, जिसमें कि दोस्तों भोपाल भी आपके यहाँ पर है। इस जो जिस प्रकार से हमारे द्वारा शुरू में आपको बताया भी था, रिजर्वेशन जो, जो आपके एज में, एज में रिजर्वेशन है वो सारे मिल जाएंगे आपको, रिलैक्सेशन। इसके साथ साथ दोस्तों आपको यहाँ पर जो है बात करें तो यहाँ पर अठारह से सत्ताईस स्टेनो वालों के लिए जनरल की पोस्ट के लिए, बाकी यहाँ पर अठारह से पच्चीस यहाँ पर जो है एमटीएस के लिए। की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, जितनी भी वैकेंसी है उसका बीस गुना, इस, इसका मतलब यहाँ पर चालीस विद्यार्थी सेलेक्ट किए जाएंगे आपके परसेंटेज के हिसाब से। इसके बाद यहाँ पर जो है आपका एग्जामिनेशन और यहाँ पर स्किल टेस्ट होगा। इसी प्रकार से दोस्तों आपकी एग्जामिनेशन होने वाला है दोनों पोस्टों के लिए, एमटीएस के लिए भी। और यहाँ पर जो स्टेनो आपका स्टेनो का एग्जाम है वो बिल्कुल बिल्कुल यहाँ पर एसएससी पैटर्न है, एसएससी पैटर्न का ही यहाँ पर एग्जाम रखा गया है। इंग्लिश से लेके आपके यहाँ पर जो है जनरल अवेयरनेस से लेकर मैथ्स तक यहाँ पर रीजनिंग तक आने वाली है। इसके बाद स्किल टेस्ट होगा जो कि एक क्वालिफाइंग नेचर का होगा। इसी प्रकार से एमटीएस के लिए भी सेम सिलेबस है और उसी सिलेबस के अंतर्गत यहाँ पर पेपर होगा। बाकी बस यहाँ पर क्वेश्चन की लेवल का यहाँ पर फ़र्क हो सकता है। डेट ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर क्लियरली कहा है आपका रिटर्न एग्जाम और स्किल टेस्ट जो है भोपाल एट भोपाल, भोपाल में आपका ये कराया जाने वाला है और इसके बारे में जानकारी इनके द्वारा कॉल लेटर में दे दी जाएगी। फॉर्म को आपको जल्द से जल्द भरना होगा क्योंकि आपको यहाँ पर लास्ट डेट बताएंगे आखिरी में। यहाँ पर ऑफलाइन फॉर्म है और इस ऑफलाइन फॉर्म को आप यहाँ पर देख सकते हैं, आसानी से इसे भर सकते हैं। आप कोई भी परेशानी आए तो आप यहाँ पर कमेंट पूछी कमेंट करके पूछ सकते हैं कि किस जगह पर आपको यहाँ पर क्या डालना है। बाकी यहाँ पर वीडियो बड़ा हो रहा है इसलिए आपको यहाँ पर जानकारी नहीं दे रहे हैं। बाकी ये फॉर्म आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी डाल देंगे, वहाँ से आप इस फॉर्म को निकलवा लीजिएगा किसी भी ऑनलाइन शॉप से। साथ ही साथ दोस्तों आपको यहाँ पर इस फॉर्म को फिल करने के बाद इस फॉर्म को फिल करना है और स्पीड पोस्ट के माध्यम से यहाँ पर इनके हेड हेड ऑफिस भोपाल में यहाँ पर भेजना है। अब इसकी लास्ट डेट की बात करें तो दोस्तों लास्ट डेट के लिए आप यहाँ पर देख लें, क्लियरली यहाँ पर कहा गया है क्लोजिंग डेट क्लोजिंग डेट इक्कीस डेट फ्रॉम यहाँ पर इक्कीस डे फ्रॉम यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट। तो दोस्तों यहाँ पर आप लास्ट एडवर्टाइजमेंट, तो ये है आपका ऑफिशियल वेबसाइट डायरेक्टरेट जनरल की। और यहाँ पर आप देख लें नीचे ही आप आएंगे तो दोस्तों रिक्वायरमेंट सेक्शन में तो दोस्तों आपको यहाँ पर जो है ग्रुप सी की राजपत्रित अधिकारी की चार मई को यहाँ पर आपको ये मिल जाएगा। और चार मई से दोस्तों आप यदि इक्कीस दिन गिनते हैं गिनते हैं तो दोस्तों पच्चीस मई आपकी यहाँ पर लास्ट डेट हो जाएगी। साथ ही साथ यदि आप कोई किसी कोई भी कैंडिडेट बेंगलोर जाने का शौकीन है तो दोस्तों बेंगलोर के लिए भी एक वैकेंसी निकाली गई है, उसका भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। सेम वैकेंसी है, वहाँ पर भी आपको यहाँ पर एमटीएस और यहाँ पर स्टेनो की पोस्ट है। बाकी वहाँ पर कुछ वैकेंसियाँ ज़्यादा है। बाकी दोस्तों इस वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, ऐसी ही जानकारी आपके लिए लाते रहते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।